अंतराश्रय योग दिवस की तैयारिया आम हो या खास सब कर रहे हैं जी तोड महनत शहर के विबन हिस्सों में लगाए जा रहे हैं योग कैम्प स्पेशल चिल्डरून के लिए भी हैं खास इंतिजाम 21 जून को मनाय जाने वाले अंतराश्रय योग दिवस के लिए हर कोई खूप महनत कर रहा है चाहे आम हो या फिर खास सब मिलकर इस दिन को एक यादगार दिन बनाने की जदो जहद में जुट गए हैं और कड़ी में कुछ खास बच्चे भी हैं जो योग दिवस के दिन प्रधान मंत्री के साथ योगा भ्यास करेंगे देखें खास रिपोर्ट यहें चंडिगड के सेक्टर 31 के ग्रिड यानि की गौर्ण्मेंट रिहाबिलिटाइजेशन इंस्टीट फोर डिसेबल के बच्चे जिने आजकल योग की ट्रेनिंग दिचा रही है सुखना लेक पर एक खास केंप का आजन किया गया जहां 21 जून के मुताबिक बच्चों को योग शिक्षा दी जा रही है साथ में बच्चों के परिजन भी है 21 जून को दूसरा अंतराश्य योग दिवस मनाया जा रहा है कारेक्रम में प्रधानमत्री नरेंद्र मोधी खास और पर शिरकत करने चड़िगड़ा रहे है उनके साथ होंगे कैपिटल कॉंपलेक्स में तकरीवन 35,000 लोग जबकि कुल एक लाख लोग शेहर के अलग-अलग हिस्सों में योग करेंगे इतने बड़े पेमाने पर होने जारे इस कारेक्रम के लिए प्रशासन ने भी अपनी कमर कसली है जिसके तहट आम तो आम कुछ खास तबके के लोग भी शिरकत करेंगे वर्ड्स नहीं हैं, एक्स्पेन नहीं कर सकते हैं आप खुदी फील कर सकते हैं यहां पर कि अगर यह बच्चे एक तरह से मेसेज दे रहे हैं सोसाइटी में कि अगर हम और परसन मेरे ख्याल से जो नॉर्मल परसन है वो भी उसके लाइफ स्टाइल का पार्ट नहीं है योग बट यह देखी यह रेगुलर इनका प्रेक्टिस चलता है तो मेरे ख्याल से यह बहुत अच्छा बहुत वंडरफूल मेसेज है हमारी सोसाइटी में कि योग जो है वो केवल समानी वक्तियों के लिए नहीं सब लोगों के लिए हैं अभी अराउंड 200 का हमारा मैक्सिमम जो टार्गेट है बाकी जो 100 बेस्ट हैं वो मोदी जी के साथ जो एक स्पेशल सेल होगा बहां परफॉर्म करेंगे सोसाइटी में सब लोग आवेर हो जाएं क्योंकि ये बचे सब कुछ कर सकते हैं गौर करने वाली बात है कि चंडिकर प्रिशासन की ओर से योग दिवस को सफल बनाने के लिए शेहर भर में 200 से ज्यादा योग प्रक्षिक्शन कैम्प चलाय जा रहे हैं लेकिन किसी पे कैम्प में इतनी बड़ी भीर नजर नहीं आ रहे हैं हाला कि अभी वक्त है और बच्चों की लगन को देखकर यही लगता है कि जहां जजबा है वहीं जीत है कैम्प मेंन परवीन के साथ कुलदीब कुमार नैशनल बज